ऐसी सब्ज़ी जिसका स्वाद भुलाए से भी न भूले। Hello friends, welcome back to our channel. मैं हूँ रितिका, आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसी रेसिपी जिसका स्वाद आपको कभी भी नहीं भूल पाएगा। फ्रेंड्स, एक ऐसी रेसिपी है जो चिकन और मटन को भी फेल कर देती है। Hello friends, welcome back to our channel. मैं हूँ रितिका, आपके साथ शेयर कर रही हूँ कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी। और फ्रेंड्स, मैं गारंटी लेती हूँ कि आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस यम्मी रेसिपी को। और मैंने ये थोड़ी सी रसीली सब्ज़ी बनाई है जिसे आप राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं, इस यम्मी सब्ज़ी को बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो कटहल लिया है फ्रेंड्स। ये कच्चा कटहल है और इस सब्ज़ी में कच्चे कटहल की ही सब्ज़ी बनाते हैं, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। तो इसे मैंने इस तरह से काट लिया है, इसके सारे छिलकों को उतार लिया है, इसे हम एक साइड रख देंगे। और इसी के साथ हम लेंगे प्याज। तो आधा किलो कटहल मैंने लिया था, आधा किलो ही मैंने प्याज ली है। बराबर मात्रा में प्याज को मैंने डाला है और बहुत ही अच्छा टेक्सचर आपको मिलेगा, आप देखेंगे जब सब्ज़ी बनाएंगे तो। इसे इस तरह से हम रफली चॉप कर लेंगे, बहुत ज़्यादा फाइन चॉप हमें नहीं चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसे चॉप कर लिया है। सारे प्याज हमारे चॉप हो चुके हैं। अब हम इनके लच्छों को अलग कर लेंगे। तो इस तरह से हाथों से सारे लच्छे हम अलग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके सारे लच्छे अलग हो चुके हैं इस तरह से। तो ये लच्छे निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी अच्छा सा टेक्सचर आएगा। और इधर मैंने पानी में कटहल को डाल दिया है, अच्छे से हाथों से मल मल के हम कटहल को धो लेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात बता दूँ, मैंने हाथों में हल्का सा सरसों का तेल लगाया हुआ है ताकि इसका दूध वगैरह चिपके नहीं हाथों में। और ये देखिए कटहल बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो चुका है। और चलिए अब कुकर चढ़ाते हैं। तो ये सब्ज़ी मैंने कुकर में बनाई है क्योंकि कुकर में बनाने से बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है सब्ज़ी का। और यहाँ पर मैंने डाला है सरसों का तेल। तो ये कटहल की सब्ज़ी जब भी आप बनाएं सरसों के तेल में ही बनाएं, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और तेल अच्छा गर्म हो जाने पर हम इसमें डाल देंगे अपने कटे हुए कटहल को। तो कटहल को मैंने डाल दिया है ऑयल में और इन्हें बहुत ज़्यादा देर तक हमें फ्राई नहीं करना है, बस एक से दो मिनट तक मैंने इसे फ्राई किया है, क्योंकि ये ज़्यादा देर तक अगर इसमें रहेंगे तो पहले से ही क्रिस्पी हो जाएंगे और बाद में अच्छे से ये पकेंगे नहीं। तो बस हल्की सी लेयर इन पर चढ़ जाए, बस इतना ही हमें रखना है। और इसमें मैंने डाला है हल्दी पाउडर, तो आधा छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर अभी डाला है, बाद में मैं मसालों के साथ डालूँगी। और इन्हें भी हम मिलाकर अच्छे से भून लेंगे।
तो ये देखिए, हल्दी भी हमारी भुन चुकी है और गैस ऑफ़ कर देंगे क्योंकि नहीं तो हल्दी हमारी जल जाएगी। और उसके बाद फिर हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इन कटहल को निकाल लिया है अलग प्लेट में और उसी बचे हुए तेल में हम थोड़ा सा तेल और ऐड कर लेंगे। तो चलिए पहले मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर एक चम्मच जीरा लिया है, दो साबुत लाल मिर्च है, दालचीनी का टुकड़ा है, बीस पच्चीस काली मिर्च हैं, सात आठ लौंग हैं, दो बड़ी इलायची है, दो छोटी इलायची है। तो इन्हीं मसालों को मैंने इसमें डाला है और ये मैंने डाल दिया है तेज पत्ता। तो ये बचा हुआ तेल है इसमें, इन मसालों को इनमें हम डाल देंगे और अच्छे से चटकने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छे से चटक चुके हैं। इनमें हम डालेंगे अपनी कटी हुई लच्छेदार प्याज और अच्छे से इन सबको एक साथ भूनेंगे। तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है, बस हल्के से ये सॉफ्ट हो जाएँगे और इनका कलर चेंज हो जाएगा, तब तक ही इन्हें हमें भूनना है। तो तीन से चार मिनट लगे थे मुझे प्याज को भूनने में। और ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं, कलर भी इनका काफ़ी चेंज हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन। तो दो जो गांठ होती है वो मैंने डाला है छील कर लहसुन को, दो गांठ लहसुन की डाली है। और ऐसे ही साबुत मैंने डाल दी है क्योंकि अभी इसकी हम ग्रेवी रेडी करेंगे, किस तरह से रेडी करेंगे वो मैं आपको दिखाऊंगी। इसी के साथ डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है फ्रेंड्स। और इसी के साथ हम डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे मिलाते हुए। और यहाँ पर मैंने डाला है एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस किया हुआ, इसको भी इसी के साथ हम भून लेंगे। तो मसालों को हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस थोड़ा सा हम भूनेंगे एक से डेढ़ मिनट तक। और इसमें हम डालेंगे नमक। तो यहाँ पर मैंने एक साथ ही नमक डाल दिया है, आप चाहें तो थोड़ा सा नमक डालें, बाद में जब सब्ज़ी आपकी रेडी होने लगेगी उसके बाद डाल सकते हैं नमक को। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो आधा गिलास मैंने पानी डाला है इसमें, जिससे कि मसाले हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और ढक्कन लगाकर सीटी लगने देंगे। इसी के साथ मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला मैंने थोड़ा सा अभी डाला है, थोड़ा सा मैं लास्ट में डालूंगी जब सब्ज़ी हमारी बनने वाली होगी तो। और ये देखिए मैंने ढक्कन लगा दिया है, सीटी लग चुकी है फ्रेंड्स, देख सकते हैं।
ये देखिए, और अब हमारा कुकर ठंडा हो चुका है, ढक्कन को खोलेंगे और इस तरह की कलछी लेंगे फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। इस तरह वाली हमें कलछी लेना है और अच्छे से अपने मसालों को इस तरह से हमें घोंट लेना है, यानी कि बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो जो ये हमारी प्याज, लहसुन है, सारे अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। यहाँ पर मैंने मिक्सी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, क्योंकि ये मसाले इसी तरह से कटहल की सब्ज़ी में अच्छे लगते हैं। और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया हुआ है। अब हम अपने डाल देंगे कटहल, जो हमने रखे हुए थे फ्राई करके, वो डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को, ताकि मसाले अच्छे से कटहल में लिपट जाएँ। आप देख सकते हैं इस तरह से ये सारे मसाले कटहल में अच्छे से लिपट चुके हैं। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स एक गिलास भरकर पानी डाला है अच्छे से, और आप अपने हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे ग्रेवी वाली बनानी थी सब्ज़ी, यानी कि तरी वाली कटहल की सब्ज़ी बनानी थी, तो मैंने एक गिलास भरकर पानी डाला था और सीटी लगा देंगे। तो बस एक से दो सीटी लगानी है फ्रेंड्स, क्योंकि जो मसाला है हमारा वो पहले से ही अच्छे से पक चुका है। तो ये देखिए कुकर ठंडा हो चुका है और सब्ज़ी आप देख सकते हैं किस तरह से बनी हुई है हमारी, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग बनी है सब्ज़ी। और राइस के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही थी, रोटी के साथ मैंने बनाई थी इस सब्ज़ी को, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो देख सकते हैं हल्का सा हरा धनिया डालेंगे इसमें और बस सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आपको कैसी लगी है कमेंट करना मत भूलना फ्रेंड्स, और आप किस चीज़ के साथ इस कटहल की सब्ज़ी को पसंद करते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना बेल आइकन के साथ, ताकि जब भी अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। फ्रेंड्स मिलते हैं एक न्यू वीडियो न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.